साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। आज एक महत्वपूर्ण बात को मैं डिस्कस करूंगा कि अगर आपकी वाइफ ने आप पर केस कर दिया है और वाइफ पीयर में बैठी है और वाइफ आपको एक्सटॉर्ट कर रही है, तो वहां पर हमें किन पांच बिंदुओं को ध्यान में रखना है कि हमें कोई तकलीफ ना हो। पहले बात करूंगा मैं कुछ जनरल टॉक्स के ऊपर, फिर मैं आऊंगा एजेंडास पे, और एजेंडा के साथ साथ वो पांच फॉर्मूले भी आपको बताने वाला हूं। वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथियों, जब भी पत्नी पीयर जाके बैठ जाती है तो आपको हैरान परेशान करने पर तुल जाती है कि भैया पैसे दे दो नहीं तो आपको दिक्कत आ जाएगी, आपको जेल जाना पड़ सकता है, मेरी कंडीशंस को मान लो। और अगर नहीं मानते हो तो जो आपके रिलेटिव्स हैं, ये वही रिलेटिव्स हैं जो शादी में आके जो है नागिन डांस करते हैं और उस महिला का साथ देकर आपको ही जो है एक्सटॉर्ट करते हैं। तो ऐसे रिश्तेदारों को भी जो है आपको बहिष्कार करना है, क्योंकि वो आपको डराते हैं, धमकाते हैं और ये कहते हैं कि देख भाई कानून तो उसके साथ है, तेरा तो बहुत कुछ बिगड़ जाएगा, कुछ नहीं रखा है लड़ने में, तो तो राजीनामा कर, पैसे दे। भाई लड़की गलती पर उसने बनाए अवैध संबंध, वो जो है आपको छोड़कर अपने पीयर बैठी है, उसने आपकी शादी खराब कर दी और उस महिला को पैसे देने के लिए यही आपको प्रोवोक करते हैं। तो आज आप समझ लीजिएगा कि सच्चा कौन है और झूठा कौन है। ये बिंदु भी इसलिए विचारणी है क्योंकि हम सही गलत को उस समय परख ही नहीं पाते, जैसा हमको कहते हैं वैसा हम जो है रिलाई कर लेते हैं और अल्टीमेटली हमारा ही शोषण स्टार्ट हो जाता है। शोषण से बचिए आज, इसलिए ये वीडियो भी महत्वपूर्ण होने वाला है। साथियों, कानून में चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, इक्वल अधिकार दोनों को दिए गए हैं, ऐसा आर्टिकल चौदह कहता है कि both are equal before the law. पर जब मैं आर्टिकल पंद्रह थ्री को पढ़ता हूं तो वहां पर महिलाओं को विशेष अधिकार भी दिए गए और उन विशेष अधिकारों के तहत विशेष कानून महिलाओं के लिए बनाए गए, चाहे मॉडेस्टी को लेकर हो, चाहे इंसल्ट को लेकर हो, चाहे डावरी हैरेसमेंट को लेकर हो, चाहे मैरिटल रेप को लेकर हो या रेप को लेकर हो। इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव क्या है कि ये कानून वास्तव में महिलाओं के प्रोटेक्शन के लिए थे। ये कानून क्यों बनाने पड़े कि ऐसा माना जाता है कि भारत जो है ये पुरुष प्रधान देश है, यहाँ महिलाओं को शोषण होता है या महिलाओं का एक्सप्लॉयटेशन होता है। अल्टीमेटली कानून की जरूरत थी, कानून बनाए गए, पर इसका महिलाओं ने किया क्या कि महिलाओं ने तो कानून का ही शोषण कर दिया कि कानून को एज ए टूल यूज करा और इससे पैसा एक्सटॉर्ट करा और ये धमकाया कि अगर देखो पैसे नहीं दिए तो आपको जो है जेल जाना पड़ेगा। तो पुरुष घबरा गया, मरता क्या नहीं करता, और इन महिलाओं का एक्सटॉर्शन करने की टेंडेंसी को जो है वो इंप्रूव करता गया। मतलब महिलाएं बिगड़ी भी नहीं थी, बिगाड़ने वालों को आप ही हो कि केस लगाया, पैसा दिया, छूट गए। तो उनको लगा भैया अगर ये केस करने से ये फायदा होगा तो अपन और केस भी करते तो और फायदा होगा। केस करते गई, उनको फायदा दिखता गया और अल्टीमेटली पुरुष समाज का और कानून का जो महिलाओं के प्रोटेक्शन के लिए बना है उसका शोषण होता गया। और शोषण आज इस हद तक पहुंच गया है कि हर पुरुष परेशान है कि महिला कहते हैं साहब मुझे छेड़ा, भी जी जेल जाओ। महिला बोलते मुझे स्टॉक किया, जेल जाओ। महिला बोलते साहब ऐसा रेप किया, जेल जाओ। There is no verification. उसने जो बोल दिया वो सत्य हो गया और हमको जो है वो फेस करना पड़ रहा है। सिस्टम लाचार हो चुका है ऐसी महिलाओं के सामने जो पूर्ण रूप से कानून का शोषण करते हुए एक्सटॉर्ट करने पे जो है उतर गई हैं। और उनका साथ देने वाले कुछ कमीशन खोर एजेंट भी हैं जो इनको प्रोवोक करते हैं कि तुम केस करो, पैसा लेकर आओ, तुम्हारे जरिए हम कमीशन कमाएंगे। और अल्टीमेटली ये लोग सभ्यता और संस्कार के जो है दुश्मन बने हुए हैं। ऐसे लोगों से सावधान, ऐसे लोगों का बहिष्कार करें। और ये भी आज के एजेंडा का एक विचारणीय बिंदु है। साथियों, जब भी पति और पत्नी के बीच डिस्प्यूट होगा, पत्नी पीयर बैठ गई, आपको एक्सटॉर्शन कर रही है, आपको हैरेस कर रही है, अल्टीमेटली करें क्या? समस्या रहती है, डिप्रेशन आता है कि मेरे पेरेंट्स को वो इन्वॉल्व कर देगी, मेरे भाई बहनों को इन्वॉल्व कर देगी, मेरे रिश्तेदारों को इन्वॉल्व कर देगी, मैं करूं क्या, मैं फंस गया। और सबसे महत्वपूर्ण बात, मुझे देना पड़ेगा गू भत्ता ऐसी महिला को जो गलत है, जो मेरा परित्याग करके बैठी हुई है और जो मुझे एक्सटॉर्ट कर रही है, जिसके अवैध संबंध भी हो सकते हैं। तो साथियों, आज पांच फॉर्मूले बताने वाला हूं, दिल में रख लेना, यहां पर दिल में, जिंदगी में कोई तकलीफ नहीं आएगी जब भी इन केसेस को आप फेस करोगे। साथियों, अगर पत्नी पीयर गई हुई है, आपको वो एक्सटॉर्ट करने में तुली हुई है, आपको मैसेजेस भेज रही है, do not react. ये फॉर्मूला याद कर लो, do not react. उसको लिखने दो, उनको बोलने दो, वो जगह जगह जाएगी, उसका तो काम धंधा यही है ना, करे क्या भाई। उसको ना तो मतलब फाइनेंस पॉलिसी से है देश की, ना मतलब इकोनॉमिक पॉलिसी से, उसको तो केवल चाहिए गू भत्ता, maintenance टैक्स। तो उसके लिए वो जगह जगह हाथ पैर मारती रहेगी, जो इनका सर्वाधिकार है, मारने दो, कोई तकलीफ नहीं है। वो पहले आपसे ट्राई करेगी, आपके पेरेंट्स से ट्राई करेगी, आपके रिलेटिव से ट्राई करेगी, फिर कमीशन खोर एजेंटों के जरिए ट्राई करेगी और अंतोगत्वा वो झूठी रिपोर्ट लिखाएगी या परिवाद दायर करेगी कि मुझे खर्चा दिया जाए, मैं एक अबला महिला हूँ। और अगर आप नहीं दोगे तो कानून का वो टूल यूज़ करेगी, तो करने दो। इनिशियल स्टेज पर जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस है हमें उस पर रिएक्ट नहीं करना है, just make the recording, recording करते चलो, एविडेंस बनाते चलो, ये बाद में जो है अपने काम आएगी। नंबर दो, do not discuss the rubbish at home. इन फालतू बातों को या जो ये गंदगियां फैला जाती हैं उनको हमें घर में डिस्कस नहीं करना है। अमूमन होता क्या, हम बैठे हैं नाश्ते पर, हम बैठे हैं खाने पर, या हम बैठे हैं रात्रि भोज पर, अरे उसने मेरे साथ बहुत बुरा कर दिया, उसने मेरी लाइफ ख़राब कर दी, अरे मैंने तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ा था, हमारे जो घर वाले हैं उनकी शादियां में तो चल रही हैं, मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मेरी लाइफ ख़राब हो गई। इस तरह के लूज़र टॉक्स नहीं करने। बी मोटिवेटेड, शेर की तरह खाएंगे और शेर की तरह इनका जो है सामना करेंगे, डरने का नहीं है। I am with you, God is with you. Number तीन, अगर बार बार याद आती है तो लड़की को ब्लॉक कर दो और कुछ ऐसे परपंच करो कि लड़की हमें याद ही नहीं आए। समझो कि किसी की पत्नी मर जाती है तब भी तो उसको याद नहीं आती है, सेकंड मैरिज वो करता ही है ना, तो समझ लो कि ये हमारे लिए मर चुकी है, टंटा ही खत्म। अगर ये टेंडेंसी दिमाग में सेट कर ली तो आपका दिमाग, आपका बॉडी जो है हार्मोन जनरेट करना शुरू करेगा कि ये महिला हमारी लाइफ में है ही नहीं, जब कोई चीज़ है ही नहीं तो उसे क्या याद करना, उसे क्या रिकॉल करना। तो रिकॉल थ्योरी को भी जो है हमें काम में लेना होगा।
नंबर चौथी बात कि आपकी जो एविडेंसेस हैं वो कॉम्प्रोमाइज्ड नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी एविडेंस कॉम्प्रोमाइज्ड हैं तो इनको आप जो है पार नहीं पा पाओगे। आपको करना क्या है कि जो भी एविडेंस ये लेके आती हैं, जो भी ये फैक्ट्स लेके आती हैं, उस पर रिसर्च करना है। रिसर्च करते करते उसके पॉइंट्स जो है डेवलप करने हैं, उसको जो है आपको रिव्यू करना है और अल्टीमेटली इनसे आप लड़ने के लिए तैयार हो जाओगे, क्योंकि आपके पास एक इम्यूनिटी आ गई। इसने लिखा भाई मुझे इस तारीख को मारा या इस तारीख को मेरे साथ जो है हैरेसमेंट करा, पर अमूमन होता क्या है कि उस तारीख को तो महिला आराम से जो है किसी बाग में या किसी रिजॉर्ट में किसी होटल में घूम रही होती है, साथ में घर वाले भी घूम रहे होते हैं, पर उन कमीशन खोर एजेंटों को क्या पता कि इस महिला की लाइफ में हुआ क्या क्या, इसको किस तरह से जो है अच्छा रखा गया। उनको तो एक ही है कि आरोप बढ़ा के लिखो तो हमको फायदा होगा। तो ऐसे आरोप अगर आएंगे और आपके पास इसके लिए प्रॉपर इम्यूनिटी है तो वहीं पर इनको जो है फेल कर दोगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बी मोटिवेटेड। सुबह शाम ईश्वर को याद करना है, मोटिवेट रहना है और उसके साथ जो है अपने को आगे रहना है। क्योंकि देखो इनको याद करने से या इनको अपने जहन में रखने से तकलीफ होगी। इससे अच्छा कि अपने सेवा करो पेरेंट्स की, अपने ईश्वर को याद रखो, अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ो, अच्छे अच्छे कंटेंट्स को जो है सुनो, तो आप ही को जो है फ़ायदा होने वाला है। तो साथियों यही पांच बातें जो है हमें जहन में रखनी है और जहन में रखकर हमें जो है आगे बढ़ना है। और एक छोटी सी बात दिमाग में रख लेना कि हम लोग Father Day, Mother Day, Children Day, Valentine Day मनाते हैं। जिस दिन ये छोड़ के जावे तो छोटे दिवस भी जो है अवश्य मनाओ कि चलो छोड़ के चलेगी, गंदगी हमारे घर से निकली, कचरा साफ हुआ हमारे घर का। क्योंकि जिन लड़कियों ने आज कानून का मिसयूज़ करना है वो तो करेंगी, और आप केवल कंटेस्ट करते रहोगे, घबराते रहोगे कि दो साल, तीन साल, चार साल लगेंगे। भाई शादी करिए, साइड इफेक्ट होगा, पर घबराने का नहीं है। पर ये पांच फॉर्मूले अडॉप्ट कर लोगे तो कोई तकलीफ आपको नहीं आएगी, लाइफ लॉन्ग जो है वो सिक्योर रहोगे। तो साथियों टॉपिक अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।